करो बख्षिश फिर उचार्ण करो जी सत नाम स्री वाखे गुरू जी सत गुरू गुरू पंचम पादशा महराजी ने इस पवितर शबद रहाओ वाले बचना विच किरपा की ती मेरे मन हार पाज एक रंग खे मेरे मना हार पाज उस परी पूर्ण वैगुरू खरीनु शिमर ओदा पजन कार ओदी बंदगी कार कितना समा के लगे सदा ते करनी के में खे एक रंग रंग दा अखरी अर्थ एथेवे प्रेम एक प्रेम विच पेजिके है प्रमातमा दी तू प्रेमा पगती करनी के सहिब तन गुरू गरंत सहिब जी दी अमरत बानी विच जदोसी तर्म कमान दी जां प्रमातमा दे दर ते जान वास्ते मार्ग पुछने हैं ते खजूर अमरत बानी विच प्रमातमा दे करनी जान वाला जो मार्ग है गुर्मत विच उसनो प्रेमा पगतीदा मार क्या गया है के प्रेमा पगती रही तो उस प्यारे वै गुरू जी तक पहुंच सकना है क्योंके आम तौरते मत युग दे अंदर तर्मनो कमान वास्ते चार सादन अपनाए गैसा पहला सी करम दूसरा सी ग्यान तीसरा सी जोग ते चौथा सी पगती सिर्फ आउना आपाँ पाजते खै ते पगती शब्द जाँ पगती शब्द भी संस्कृत दी पाजतातू तो पैदा होया है पगती शब्द जो बने आखै जाँ पगती शब्द खै पर पुरातन समें ए मद योग विच मिथ्या गया कि परमात्मानू जा तरमनू जा रोहानियत नू कमान दे चार तरीके दसे गया पहला सी करम, दूसरा सी ग्यान, तीसरा सी योग, ते चौथा सी पगती एक एक नुक्ता सिर्व में संखेप जा सांजा करके पगतीवा लुणाख है गुरू गरंत साहिब जी दे अंदर, जो पहला सादन वरते आगया करम ते करम दा अखरी अर्थ सी तरम दे नाम ते की ते कोई करम कांड एक करम करो, एक यग करो, एस तीरते जाओ, एस तांगनल दान पुन करो एक हो जै करमा ना रब्दी प्राप्ती होवेगी मेरे गुरू गरंत साहिब जी ने करम कंडा नू परवान नहीं कीता पर एक गल्पु लिये ना शुब करमा नू अपनाउन ते जोर भी दिता है करम शबद, करम कांड, उधारन दे तोर ते केड़े करम कांडा तो वरजिया गुरू शब दे बचन आप पढ़ देओ, के चार तरीके सन करम, ग्यान, योग ते पगती गुरू शब ने उस करम कांड तो सानू उपर उठाया केड़े जिनना बारे तनु गुरू अर्जुन शब जी दा बचन है, पाठ पढ़ेओ पाठ कीते, तर्म गरंत पढ़े, पढ़ना कोई माड़ी बात नखी पर जे केवल करम कांड तक शीमत तो रह जाया, उनू अपनाए ना ते ओदे बारे गुरू गरंत सहीब जी दी बानी विच एने के पाठ नी पढ़ना बानी ने पढ़नी हजूर ने किया, जे बंदा पढ़ी जान दा है, पिर क्या पढ़ी है, क्या गुनी है, क्या बेद पुराना सुनी है, पढ़े सुने क्या होई, जो सहज ना मिले हो, सुई जह पढ़ी गया करमता करी गया मैं इनना पढ़ देया मैं इनने गरंत पढ़ ले सत्ध गुरु किन दे पढ़े होई कि ते कर्मकांड ही नबन जान ते पढ़या हो या कर्मकांड उदो बन दा खै जदो सहब किन नानक लेख है एक गल खोर खो मैं चखना चाख हजूर ने कर्म कांडा तो सानू सुचेत कीता ते गुरु अरजुन देव जी ने ता खास करके कर्मा दी गल कर दिया मैं बेंती कीती के फोके कर्म कांड जिनना हमेचे रास नकी वखावे देने उनना नू परवान नी कीता गया पर एवी गल जरूर समझ लिए के शुब कर्मा नू त्यागल ली भी नी क्या गया केडे कर्म अख्तियार करने ने गुरु अरजुन सहीब जी दा बचन आ पढ़ देओ के पाठ पढ़ेओ एक कर्म कांड पाठ पढ़ेओ और बेद विचारेओ नेवल को अंगम सादे पंच जना सो सांग ना छुट केओ जे पाठ भी कर लाए विचार भी कर लाई योग वाले कर्म भी कर लाए पर प्यारेओ अंदर वाली मलीन ता अंदर दे पंच वकाराने खेडा न चड़िया ते तानुगुरु अर्जुन साहिव किनने ए तेरे कीते कोई कर्म साच जानी तरम दे नाम उते कर्म कांड बन जानगे तेरे अंदर दी तरकी की होई खेड अंदर दी उन्ती की है पाठ पड़ेओ और बेद बिचारेओ निवल कुएंगम सादे पंच जना से उसांग ना चुटकेओ अधक आंग बोद बांदे प्यारे इन पिद मिलन न जाई ए कर्मा तो सानुबर जिया प्यारे इन पिद मिलन न जाई मैं किये कर्म अने का हार परियो स्वामी के द्वारे दी जै बुत बबेका हुन बबेक बुती वाले कर्म दे अर्ज मैं कर रहे हैं हमां चार तरीके सन मद योग विच कर्म ग्यान योग ते पगती गुरु शैब ने कर्म कांडा तो वरज के केडर कर्म सान शुवप कमान ली किया एवी ता कर्म हुये ना के जब हो ता एको नामां अवर निराफल कामां ये वी ता काम ही है जिनुपकती रूपिच गुरु सैब ने क्या अवर काज तेरह किते ना काम मिलशाद संगत पाजे केवल ना प्यारे ओ कर्म कांडा तो वर्जेया है ते जदो तरम ते नाम ते फोक के कर्म की ते गए बे रशे है जिनना विच शोख ने सी रास ने सी लचक ने सी प्यार ने सी उना बारे पिर गुरु साहब जी ने बानी विच क्या प्यार या के देख शरोमनी कर्म कर कर्म कांड ना कर एहो जाए कर्म कर जिदेना रब्दा कर्म ते नो मिल जाए एहो जाए शोब कर्म कर जिदेना रब्दी प्रमात्मा दी बक्षीश मिले ओ कर्म है हर कीरत साथ संगत है सिर कर्मन कै कर्मा काउ नानक तिस पयो परापत जिस पुरुब लिखे का लेन सब तो शरोमनी कर्म जो है ओ खरी कीरती परमातमा दा कर्म ते साच जानू परमातमा दे कार विच बाकी कर्म कांडता हो सक दा खोस जान मैं इना दान कीता है इतने मैं वर्त रखे है इने गरीबां विच बस्तर बंडे है इने मैं गरीबां दी पढ़ाईदा परबंद कीता है सारियां गल्ला बढ़ियां चंगियां नी शुब करमने है पर गुरु सहब किन ने जेह पर साद करा है पुन बहुदान थोड़ा जैसे बेंती नूँ समझे हो जें पर साध कराएं पुन बहुदान मन आठ पैर कर तिश का त्यान की अठे पैर तू उस परमातमा दा त्यान टिकाया जिदी किरपा नल तू दान पुन करन वाले शुब कर्म करदा रिया यह दा मतलब के दान चंगा करम सी पुन चंगा करम सी ते जे दान पुन करके खौं में बदाई गया है उनू चेते ही ना किता जिनने ते नू दान पुन करन वास्ते तान दौलत दिती सई अर्थां विच दान पुन करके वी परमातमा दाते आंट का उस सब तो शुरूमनी कर ख़जूर ने बानी विच क्या के लगे जे सिर्व खावे दे रह गए ते फिर प्यारिया चेते रखीं करम तरम पाखांड जो दिश हैं पाखांड ना होन जे पाखांड बन जान गे इस करम नू परवान ना कीता है करम तरम पाखांड जो दिश हैं तेन जम जा गाती लूटा है ते केडा कम करो कह लगे निर्बान कीरतन गावो करते का निमक सिम्रत जित छूटा है निर्बान कीरतन हर कीरत साथ संगता है सिर करमन के करमा में सिर बेंती कीती पहला एक आगया के ऐसे करम करो ता प्रबु जी खोश होन गे ता परमातमा री जेगा हजुर ने करम काड नई परवान कीते पर हरी कीरती करनी ते शुब करना गुणानू शुब अमलानू शुब करमानू चंगी करनी नू अख्तियार करन वास्ते मनुखनू परेरिया भी खै गुरु गुरंड सही जी ने दूसरा तरीका सी के ग्यान दे राखी पहला करम ते दूसरा ग्यान मेरे गुरु सहभ ने बानी विच जेडा ग्यान खे ना ता ए शास्त्री ग्यान खे ना ए पंड़ताई वाला ग्यान खे ना प्यारे ओ ए विदुता दा केवल ग्यान खे ते ना गुरू गरंट साहिब दी बानी विच वाचिक ग्यान नो परवान कीता गया ग्यान दी गल कीती ग्यान होना चाहिए दै पर प्यारे वो उस ग्यान नो परवान नी कीता के बहुत सारे गरंट पढ़ दै लतीफ अकल वाना बन गया हर गाल्दी बरी की विच जान लग पया कि एखो जी लतीव अकल नाल परमातमा स्यान पर नाल एखो जा ग्यान ना रीजद है गुरु साहिब ने बानी विच एक बचन के है कहन लगे प्यारे हो जे एक बंदा ग्यान वान खे ग्यान वान दा अर्थ संसार्ख ग्यान शास्तराँ दा ग्यान पंड़ताई दा ग्यान वाचक ग्यान पर उसकुल परमातमा दी याद नहीं ते उनु गुरु सहेब के ने ग्यानी गुर्बिन पगतना हुए शब्द मुखात्ब ग्यानी नु कीता खे ग्यानवान बंदे ग्यानतियां बाता करन वाले परमातमा दी पगती तो बिना ग्यान नहीं गुर्बिन पगत नहोए गुरु तो बिना परमातमा दी वै गुरु जी दी पगती नहीं हजूर ने क्या के ग्यान उसनों परवान नहीं किता है जिड़ा केवल पंड़ताई वाला ग्यान सी ऐसे ग्यान सबंदी तां गुरु सहब ने बानी विच अनेका बचन कहे हैं असी अम्रत बानी पढ़ने हैं ते बेहंत शब्दत उसी पढ़ देओ जेता पढ़या तेता कड़या हजूर दी बानी दे बचन दातार केंदे ने एक होज या ग्यान परवान नहीं हाँ केड़ा ग्यान चाहिदा है परनवत नानिक ग्यानी कैसा हुए कर्म वी चाहिदे ने पर कर्म कांड फोके नहीं ओ कर्म कर जड़ा परमातमा दे चरना विच तेन जोड़न वाला है ते जड़ा अंदर दी मेल तो उनवाला है दूसरी बेंती के ग्यान वी चाहिदा है केवल चुंच ग्यान वाचक ग्यान शास्त्री ग्यान नहीं ग्यान ओ चाहिदे जिन्नों सहिब कहरे ने के परनवत नानिक ग्यानी कैसा हुए आप च्छाने जड़ा आपने आपनों पढ़न दी यतन करे क्योंके साड़ा अंदर भी बाहर दा ग्यानी पढ़दा है साड़े नेतर लोकां दे चेरे पढ़दे ने सही अर्थां वीच ग्यान वान ओवे जिदा अंदर भी आपा पढ़े ते गुर्मखो जिदियां अख्छा किसे दा चेरा पढ़न दी था आपने गिर्वान विच आपने आपनों पढ़ना शुरू कर दे आप च्छाने आपने आपनों पढ़चोले आपने आपनों पहचाने ओ ग्यान किमें पैदा होवेगा परनवत नानक ग्यानी कैसा होए आप च्छाने बुझ जाए सोए ओ ग्यान होवेगा गुर पर साद करे वीचार गुरू दी किरपान अड़ अंदर नो वीचारे अंदर नो पड़ चोले की वीचार दा अकरी अर्थ एक है असी ये बानी दे अर्थ कर दिया के ने है के शब्द वीचार सब तो उपर खे अन्जे कोई पुछे के शब्द वीचार दा अर्थ की आपाँ ए अर्थ कर ले सोच़े सोचना हो वेई जे सोची लखवार लखाँ वरादी सुचमता नालवी अंदर सोचनी होगी ए ता वीचार हो गई कि एस विचार दे नाल साड़ा अंदर सुचाख हो गया केड़ी विचारवल गुरू जी सानु तोर दे पहने विचार मारे तरह तार है जेड़ा विचार करनतो बाद अपने मानदिया वाशनावानू मारे जेड़ा मन नू मारन दा यतन करे सई अर्था मिच ओव ही विचार वान खै बाकी शब्द विचार चंगी साडेली प्रेर ना खै पर जेड़ अंदर उचाल दे नहीं अपने अंदर नू मार नी रखे फिर गुरू सहब किने सई अर्था मिच विचार नहीं हजूर ने किया पर्णवत नानक ग्यानी कैसा होए आप पच्छाना बूझ जाए सोए गुर पर साद करे विचार सो ग्यानी दरगा परवान जेड़ गुरू दी किरपानल विचारे अपने आपनू पड़ चोले सई अर्थां विच ओ ग्यानी पर्मात्मा दी दरगा विच रब दे कर अंदर साई दे कर अंदर कबूल खे ग्यान नो परवान की तागया पर उस ग्यान नो नहीं जड़ा अंदर बखेडा पहदा करे उस ग्यान नो परवान की तागया प्यारे हो जेस ग्यान दे नाल सादे अंदर नो सकून मिले ये थेक बेंती मैं खोर कर दे हैं आप को के ग्यान शबता इको जाई है प्यारी होगे दे विच कोई शाक नहीं लोहे दे संगल भी एक लोहे विच्चो बनेने जन्जीर ओभी ता लोहे विच्चो पैदा होई है जेड़े संगल बंदे दे पैरानों मारे जान देने जेड़ी कड़ी खाथ कड़ी इनसान नो लाई जान दिये गुना करन तो बाद ते ओभी लोहे दी बनी खै पर इस गालनों कदी पुले ओना उससे लोहे विच्चो हाथ कड़िया उसे लोहे विचो संगल उसे लोहे विचो बेडियां पैदा हुई याने उसे लोहे दे विचो एक आरी भी पैदे होगी जेड़ी लोहे दियां जंजीरां ते लोहे दे संगल नू कटन दी समरता राक दी है एक ग्यान ओख है जेड़ा केवल खौमे दे संगल बनके अंदर जक्र लेंदाखे जेड़ा सानू हाथ दिया कडिया बनके साड़े खथानू विकास तो रोकदाखे जेड़ा पैरा दिया जंजीरा बनके सानू अगे तुरन नहीं देंदा पर प्यारे ओ, गुरु का ग्यान ता, ओ ग्यान है, जड़ा लोए दिया बनिया को या कडिया नू, लोए दिया बनिया को या बेडिया नू, ते लोए दे बने को संगला नू तोड़न दी समरता रखदाखे, ग्यान चाहिदाखे, करम ओ कर, जड़े नल साइन नल तेरे इस ग्यान नो तारन कर कि जिस मान ने जनम दिता है एदा तेरे नल कितना कुछ सबंद सी पहला पिज़ा बाप दा सबंद की सी जिस सई अर्थां विच ग्यान हासल करने ही ते ग्यान वान एह समझ कि ऐस वजूद विच आउन तो पहला तू आया कितों है कत की माई बाप कत केरा कि दू थावों हम आए अगन बिम्ब जल पीतर निपजे काहे कम अपाए सब तो पहला एग ज्यान खासल कर तू आया कादे वास्ते में ते केना कम तू करना है मेरी बेंती समझे हो मैं अर्थ फिर थोड़ी जी दुरादिया के माद योग विच गुरु सहिब जी दे काहल विच उस वेले चार गलां दी परदान ता सी तेह जी विसी देखने हैं करम ग्यान योग ते पगती गुरु सहिब ने शुब करम अख्तियार कर ली प्रेरियां पर तरम दे नाम उते कीते कोई पखंड परवान ने कीते हजूर ने शास्तरी पंड़ताई वाचक ग्यान नो परवान ने कीता पर जिस अंदर ब्रहमदा ग्यान हो गया उस दे ग्यान नो गुरु सहिब जी ने सवकार भी कीता ते कला सवकार नकी गुरु सहीब ने उदा सतकार भी की था उस निर्मल ग्यान नो सबकारिया भी गया ते उस निर्मल ग्यान नो सतकारिया भी गया ओ ग्यान के में पैदा हो भी मेरे तन गुरु नानक बाबाजी ने अपने जीवन काल विच साजूर ने सब तो पहला उस पंदे नू अंदर दा ग्यान पैदा करंदियां जुगता दसियां सा हाला पंदा बार ग्यान दे अक्र जान दै बार दी पटी बारे भी उनू समझ कै पर गुरु सहिब जी ने वाचक ग्यान तो उपर उठाके एक गल समझाई सी पढ़या मेरा वीरा मेरे तो श्यानिया अपने आपनों सुग्ड समझन वाड़या सई अर्थां विच तू ग्यान वान ता बनेगा जिस दिन तू रब दी दरगा विच भी लेखे दे कागजानों पड़वा लगे जे तेरे सिर्दे लेखा देना रह गया जे सिर्दे उते कीते हो करमादा बोज प्यारया फिर तू विदवान कादा है हजूर ने बचन कीते कहन लगे प्यारे के देख पटी विच असी ये बचन पढ़ने है हजूर केंदे ने के जे तू पढ़ना चाना है मन काखे पुले मूड मना जब लेखा देवें बीरा तो पड़ें इस पड़े नू परवान कीता है जड़ा लेखे दे कावज नबेड जाए इस ग्यान नू सबकार कीता हुण ओ देखो मैं कुछ उदारना देडिया ने भी एदा मतलबे नी के गुरु सहीब ने ग्यान दा खंडन कर देता करम दा खंडन कीता फोके करम कांड नहीं सबकारे पर शुब करम ते परमातमा दी पगती दे करमा नू सबकारे आखे फोकिया ग्यान दिया गला नू कोई था नी दिती ओते ते शब्द कहने कबीर जेह मारग पंड़त गए पाच्छे परी बखीर पंड़ताई ग्यान पिछे पीडान लाग जा दियाने एक अवकट काटी राम की तेह चड़ रहो कबीर अवकट काटी सई अर्था मिच अंदर दा ग्यान है हजूर उस पड़े लिखे दे ग्यान दी गल करके कहरे ने मन काहे पूले मूड मना जब लेखा देवे बीरा तो पड़िया तो पूछद आए भी ए लेखा किमें दिता जाए गुरु शेवकेंज ने पहले लेखे लिखन दी जाज आ जाए महराज लेखा किमें लिखे आ जाए सचे पादिशाने ओ गुणसानु दसे ने पर उदारन पामें बार दी लिखाई दी ले पटी बार दी गल कीती कलम बार दी दी गल कीती शाई जड़ी बार तियार कीती जाए ओदा जिकर कीता पर प्यारे हो सारिया बार दीया वस्तमा दी गल करके सई अर्थां विच गुरू ने अंदर दे लेख लिकन दी जाज शखाई काले लेख नखी प्यारे हो सुनैरी लेख चिते लेख काले लेख नखी बाबा जी दे बचनसी पढ़ने है कहने लगे जे तू अंदर दा ग्यानी बनने है सब तो पहली बात के अपने शरीर दे मो नुशाण जितनी देर तक इनसान को दे अध्यास है अंदर दा ग्यानी किमे बन सकेगा जे बंदा अजे खान, पान, पहरन किसे पदवी दी खावश विच तुरिया भीच रहे प्यारया जाल, मो, मो नुशाण के शाई बना ले कास मस कर प्यारया इस त्यार कीती कोई शाई नुश चंगीतरा मल दे बरी कर दे जाल मो, कास मस कर मत कांगद कर सार कोई खोर चीज नकी अपनी मत्दे कांगज उते लेक लिखने हैं